वाड़ेस अप कैसे हो सब तो पारमसी काउंसल ओफ इंडिया ने एक लॉंच किया है नया कोर्स जो है यह लर्निंग कोर्स ऑन रेशनल यूज ओफ मेडिसिन इंडिया ठीक है यह पीसी आय ने टस्टी और डबलू एचो इंडिया के कोलेबरोशन के थ्रू बनाया है और इसक भकलिखते हैं यह देखे हैं तो यह मत्สुन और तो यहां जो है पर उसमें आते हैं डिख म D Farm M Farm and Farm D यह चारो कोर्स eligible हैं इस चीज़ के लिए All pharmacists मतलब जिनों नहीं यह कोर्स complete कर लिया है जिनके पास registered pharmacist का license है तो वो सारे pharmacist इसमें eligible हैं इस चीज़ के लिए चीज़ के लिए यह देखिए कोर्स launch हुआ था 30th April 2020 4quat LMS Portal of Thirsty यहाँ इसका लिंक है इस लिंक सब डारेक्ली उस वेब ब्राउसर पर जा सकते हैं हम इस कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं अगर आपको इसका app download करना है more convenience के तो यहाँ पे App Store और Google Play का भी QR Code दिया हुआ है इसको आप scan कीजी और चालू कर दिजिए course उसके अलावा यहाँ पे लास्ट पेज में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे steps दिया हुआ है कि हमें steps मों को ऐसे follow करना है सबस्पहले वेब साइट पर जाएंगे registration करेंगे ठीक है और बाकी भी हम verification वागर के steps करने के बाद कोर्स चालू करेंगे modules को step by step modules complete होगा जैसी course complete हो जाएगा हमको एक exit assessment test देनी है जो कि most probably mcq based ही होने वाली है and then पूरा completion करने पे हमें qualify करने पे उसका 80% 50% criteria है उसे qualify करेंगा हमें certificate मिल जाएगा यह course बिल्कुल भी free है ठीक है फ्री होने के लिए advantage है आप कभी भी इसे आराम से कर सकते है government इसे mandatory ना कर दे ठीक है इसके लापको बोरा अभी भी आपका समय है आप इस test को इस assessment को लेके अपने पास एक certificate course कर लिजे इस चीज़का ठीक है rational use of medicines के उपर है rational use of medicine का मतलब यही होता है कि किस patient को कितने medicine की कितनी जरूरत है और pharmacist का यह फर्ज बनता है कि वो उस person को उतनी ही medicine दे ठीक है तो उसमें over the counter medicines और सारी details में दिया हुआ है ठीक है अगले वीडियो में अगले लेक्चर में